So hello friends, welcome back to your channel. आप सबके लिए गुड न्यूज है और गुड न्यूज ये है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड जो नर्सिंग कॉलेजेस हैं, मतलब इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड जो आपके कॉलेजेस हैं, इनके रजिस्ट्रेशन दोबारा ओपन कर दिए गए हैं। दोबारा ओपन किए जाने का मतलब क्या है, इनके रजिस्ट्रेशन पहले हो चुके थे और क्लोज हो गए थे और ऐसे बहुत से स्टूडेंट्स ऑल ओवर इंडिया जो इसका रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए थे। पहले बात आप समझ लिए कौन से कॉलेजेस हैं। ये कॉलेजेस थे Lakshmi Bai Batra college of nursing, Saint Stephen college, Safdarjung hospital, Hindu Rao hospital, doctor Ram Manohar Lohia hospital और College of Nursing Kasturba. ठीक है, अब क्या हुआ है कि गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी जिसका रजिस्ट्रेशन पहले हो चुका था, ठीक है, इन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन कराया था और इन्होंने रजिस्ट्रेशन अब क्लोज कर दिया था और उन्होंने कहा था जिन्होंने पहले से रजिस्ट्रेशन करा लिया है सिर्फ वही एडमिशन ले सकते हैं। तो कई बच्चे के इस पर रजिस्ट्रेशन छूट गए थे, लेकिन अब एक नई नोटिस आई थी कुछ दिन पहले और इसमें स्पष्ट कर दिया गया है कि जो बच्चों के रजिस्ट्रेशन छूट भी गए थे वो भी अब रजिस्ट्रेशन करा के इसमें एडमिशन ले सकते हैं। अब एडमिशन होना कैसे, इसमें एडमिशन होना है NEET के थ्रू। तो NEET का एग्जामिनेशन जो हुआ था, जिन बच्चों ने NEET का एग्जामिनेशन दिया है वही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पहले रजिस्ट्रेशन क्लोज था, अब रजिस्ट्रेशन दोबारा ओपन कर दिया गया है। तो अगर आप अब रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं तो NEET के थ्रू इसमें एडमिशन ले पाएंगे। अगर अब भी रजिस्ट्रेशन नहीं कराएंगे तो NEET के थ्रू एडमिशन नहीं ले पाएंगे। तो रजिस्ट्रेशन क्या है, कंपलसरी है। जो नोटिस आई है वो हम देखते हैं क्या है, उसमें आ गया है सिक्स, ये आई है आपकी छह दिसंबर की नोटिस है, जिसमें शेड्यूल आ गया है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का और वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट का। तो आइए चलते हैं सीधे नोटिस की तरफ। गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी जो छह नर्सिंग कॉलेजेस है, इन्होंने शेड्यूल निकाला है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का और submission of counselling participation fees. दो चीजें हैं, एक रजिस्ट्रेशन का और पार्टिसिपेशन फीस का। अब जिन बच्चों ने रजिस्ट्रेशन करा लिया था उनको सिर्फ फीस जमा करनी है और जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया था उनको रजिस्ट्रेशन भी करना है और फीस भी जमा करनी है। तो अपॉर्चुनिटी यहाँ पे खुल गई है। तो यहाँ पे BSc Nursing आपका कंसर्न कोर्स है, एक सौ पंद्रह इसका कोड है, NEET U G two thousand twenty through के थ्रू यहाँ पे होना है। ठीक है, अब इसमें क्या है, दो कैटेगरी इन्होंने कहा है, जिसमें दो कैटेगरी है, ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने NEET का एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर दिया है और पहले रजिस्ट्रेशन करा चुके थे बारह सौ रुपए का, उनको सिर्फ काउंसलिंग फीस अब जमा करनी है वन थाउजेंड रुपीज की। ठीक है, इसकी स्टार्टिंग डेट सात दिसंबर है, वेबसाइट पे आ जाएगी और चौदह दिसंबर तक आपको कंप्लीट कर देनी है। दूसरे वो कैंडिडेट्स हैं जो जिनकी हम बात कर रहे हैं, जो क्वालिफाई तो कर दिए लेकिन वो शुरू में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाए थे। अब उनके लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी कि सात तारीख से वेबसाइट पे फिर से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा, तो पहले आप रजिस्ट्रेशन करा लीजिए। बारह सौ रुपए का रजिस्ट्रेशन होगा। रजिस्ट्रेशन जब हो जाएगा तो फिर आप पार्टिसिपेशन फीस एक हजार रुपए जमा करके इसमें एडमिशन ले सकते हैं। अब कई बच्चे जिनका स्कोर अच्छा आया NEET में लेकिन वो भूल गए थे I P U में रजिस्ट्रेशन कराना या मिस कर गए थे और वो बच्चे परेशान थे कि हम नहीं कर पाए, तो उनके लिए अपॉर्चुनिटी है कि वो फिर से रजिस्ट्रेशन कर ले, फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर ले और पार्टिसिपेट करें काउंसलिंग में। ये भी सात तारीख को स्टार्ट होगा और चौदह तारीख को फिनिश हो जाएगा। तो आपको एक हफ्ते के अंदर कर देना है और इन्होंने कहा जल्दी से जल्दी कीजिए, जैसे आपका पैसा और प्रोसेस में आपको डिले ना हो। इसके बाद क्या होना है, वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट का। जैसे कोई रिजर्व कैटेगरी का कैंडिडेट है, एस सी एस टी है, ओ बी सी है, या जो भी आप बेनिफिट लेना चाह रहे हैं वो फिर आठ तारीख से सोलह तारीख तक वेरिफिकेशन होगा। तो जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करा लिया है, ठीक है, वो अपना अपना जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करके वेरिफिकेशन करा सकते हैं, और जिन्होंने अभी तक नहीं कराया वो रजिस्ट्रेशन करा लें, पेमेंट कर दे। पेमेंट करने के बाद अपना ये जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना स्टार्ट कर दे, वो उसकी लास्ट डेट भी सोलह तारीख है। तो सोलह तारीख तक आपको रजिस्ट्रेशन भी करा लेना है, साथ ही साथ आपको फीस भी पे कर लेनी काउंसलिंग की, और अगर कैटेगरी आप में आ रहे हैं तो उसका डॉक्यूमेंट भी आपको अपलोड कर देना है। जैसे आपको एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि बीएससी नर्सिंग में यहाँ पे चार colleges, Lakshmi Bai Batra, Saint Stephen College, School of Nursing Hindu Rao और कस्तूरबा, इन चारों के लिए यहाँ पे इसकी काउंसलिंग ये खुद करा रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा जो दो कॉलेजेस हैं आपके, जो आपका सफदरगंज हॉस्पिटल है और राम मनोहर लोहिया जो आपका हॉस्पिटल है, ठीक है, वहां पे काउंसलिंग आपका D T G H S करा रहा है। डी टी जी एच एस आपका Directorate General of Health Services है, इसके थ्रू इसमें काउंसलिंग में एडमिशन होगा। तो बाकी तो I P U कराएगा, बाकी इन दोनों का Directorate General of Health Services के थ्रू होगा। तो पता होना चाहिए आपको, क्योंकि जब कई चीजें ऐसी होती जो आपको नहीं पता रहती तो आप उसे पार्टिसिपेट नहीं करते, ज्यादातर लोगों को पता नहीं रहती, तो उसमें क्या होता है, कंपटीशन ईजी हो जाता है, क्योंकि कम लोग अप्लाई करते हैं और उसमें कम मार्क्स वाले भी एडमिशन ले लेते हैं। तो ये दो कॉलेजेस ऐसे हैं जिसका admission Directorate General of Health Services के थ्रू होगा। और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख ले तो बीएससी ऑनर्स नर्सिंग में अगर आप दिल्ली रीजन में चाहते हैं कि दिल्ली का आप कोटा लेना चाहते हैं पचासी परसेंट सीट का, तो आपको अपलोड करना पड़ेगा डॉक्यूमेंट, जैसे आपने वहां से एग्जामिनेशन दिल्ली के किसी स्कूल से क्वालिफाई किया है। इसी तरीके से रिजर्व कैटेगरी का है तो आपको उसका डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। और अगर रिजर्वेशन आप ले रहे हैं किसी और स्टेट के तो उस स्टेट का रिस्पेक्टिव स्टेट या रीजन का रिजर्वेशन आपको अपलोड करना पड़ेगा। अगर आप सीट रिजर्वेशन की चाह रहे हैं दिल्ली की, तो दिल्ली का सर्टिफिकेट आपका बना रहना चाहिए। और आपको पता है कि पचासी परसेंट सीट यहाँ पे दिल्ली वालों के लिए होती है और पंद्रह परसेंट सीट जो है आउटसाइड दिल्ली वालों के लिए होती है। रिप्यूटेड कॉलेजेस है सभी ये, इसमें चार कॉलेजेस है जिसकी I P U खुद काउंसलिंग करा रहा है और दो ऐसे हैं जिसको Director of General Health Services कराएगा। अब आपको क्या करना है, आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, अगर आप इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, फी पेमेंट कर लीजिए, वेबसाइट पे लिंक आज आ जाएगा और उसके बाद आप इसकी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। नीट स्कोर के थ्रू होना है, आप अपना नीट स्कोर सबमिट करेंगे और अगर आप उसी रैंक आ जाएंगे, उस कैटेगरी में आप फिट हो जाएंगे तो आपका तुरंत उसमें एडमिशन यहाँ पे हो जाना है। तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी, कई बच्चे परेशान थे। तो इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के नर्सिंग कॉलेज में एडमिशन लेना है आपको, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराइए, पेमेंट कराइए, नीट के थ्रू काउंसलिंग कराइए, डायरेक्ट एडमिशन आप ले सकते हैं। बने रहिए हमारे चैनल साथ, कोई कंफ्यूजन हो कमेंट बॉक्स में लिखिए। Best of luck and thank you very much.